अगर आपको पसंद है तो यह खबर आपके लिए है जो मेरे जैसे लोग हैं जिनको कुछ समझ में नहीं आता उनको भी सुनना चाहिए Indian Railways Catering and Tourism Corporation यानि की IRCTC शेर बाजार में उतर गई है कमपनी अपना Initial Public Offer यानि की IPO ले आई है यानि आप अब इस कमपनी के शेर खरीच सकते हैं इसके चोट उसे मालिक बन सकते हैं बारती रेल से जुड़ी ये चौथी कमपनी है जो शेर मार्केट में उतरी है इस से पहले RITES रेल विकास निगम और एरकॉन अपने शेर ला चुके हैं शेर मार्केट को जितना इंतजार IRCTC का था उतना इन कमपनियों का नहीं वजह सिंपल है IRCTC सरकारी कमपनी है और मुनाफे में है और ये सिर्फ टिकट नहीं बेशती ये एक लौती कमपनी है जो भारती रेल को कैटरिंग सर्विस देती है देश में जो निजी ट्रेने चलने वाली है वो IRCTC ही चलाने वाली है इसलिए निवेश करने के हिसाब से ये एक मजबूत कमपनी मानी जाती है और आप जाकर वो दर्वाजा खुला है जिसके जर्ये आम लोग इसमें निवेश कर सकते हैं कमपनी जितने बेशना चाहती है उसके 60 फीजदी से जादा के लिए आविदन आ चुके हैं और एक दर्वाजा हम आपके लिए खोल रहे हैं आसान भाशा में बताएंगे IRCTC के शेयर को लेकर इतना भबबर क्यों है पहला सवाल कितने शेयर बेच रही है IRCTC? जवाब 99 फीजदी नहीं इतने बेच नहीं रही है इतने शेयर भारत सरकार के पास होते हैं सरकार राष्टपती के नाम पर चलते हैं कमपनी इनमें से साड़े बारा फीजदी शेयर बेचना चाहती है इस हिस्सेदारी को 2 करोड 1,60,000 शेयर में माटा गया है हर शेयर की कीमत 315 से 320 के बीच रखी गई है अनमान है कि कमपनी इन शेयर को बेच कर तकरीबन 645 करोड रुपे जुटा लेगी कमपनी पहली बार स्टॉक मार्केट में उतरी है इसलिए शेयर बिक्री को इनीशियल पब्लिक इशू कहा जा रहा है आप कैसे खरीद सकते हैं IRCTC के शेयर अगर आपकी मर्जी हो तो IRCTC का IPO खरीदने के लिए आपका DMAT अकाउंट होना चाहिए जैसे पैसे के लिए इन दिन के लिए बैंक अकाउंट होता है अब मुमन हर बैंक आपको अपने साथ DMAT अकाउंट खोलने की फैसलिटी देता है काता खोलने के बाद जितने शेयर आप खरीदना चाहते हैं उतने पैसे आपको अकाउंट में डालने होगे फिर आपको DMAT अकाउंट के IPO सेक्शन में जाकर IRCTC के IPO के अप्लाई करना होगा कोई शर्ते होती हैं मसलें कम से कम 40 शेयर खरीदने के लिए अप्लाई करना होगा 40 से जादा लेने हैं तो 40 के गुडांक में ही लेने होगे जैसे 80 120 या नहीं कि भाई या ठीक ठीक लगा दो 41 दे दो आप अधिक्तम 16 लॉट के लिए अप्लाई कर सकते हैं एक लॉट यानि की 40 शेयर 16 लॉट यानि की 640 एक लाग साथ हजार शेयर आयार सीटीसी के कर्मचारियों के लिए रिजर्व है आम रिटेलर यानि हमारे आपके जैसे लोग उनके लिए 70 लाग 56 शेयर उप्लाद है शेयर के लिए अप्लाई करने के आखरी तारीख है 3 अक्टूबर और 9 अक्टूबर को पता चलेगा आपको कितने शेयर मिले अगर कुल संक्या से जादा आविदन आये तो कहा जाएगा कि शेयर ओवर सब्सक्राइब हो गए है ऐसी स्थिती में IRCTC लॉट्री से शेयर का बटवारा करेगी लॉट्री में आपको जितने मिले वो आपके आविदन से कम मिले तो बचा हुआ पैसा आपके डिमेट अकाउंट में 10 अक्टूबर को वापस आ जाएगा बाजार में ये बात तैमानी जा रही है कि IRCTC का IPO ओवर सब्सक्राइब होगा 12 अक्टूबर को ये IPO शेयर मार्केट में लिस्ट हो जाएगा मतलब उसके बाद आप अपने शेयर मार्केट रेट पर बेच पाएगे अंदाजा है कि बाजार में IRCTC का शेयर IPO वाले मूल इसे 20-30% उपर बिख सकता है कितना समझ में आया है कमेंट बॉक्स में बताईएगा जब डिश्टल पे शो देखें टीवी वाले चिट्टी पत्री लिख सकते हैं पता सिंपल है आज के शो में इतना ही अपना और अपनों का खूब ख्याल रखिए शुब रातरे